Hello everyone, welcome to class 11 physics classes. इस वीडियो का टॉपिक है डायमेंशंस। तो डायमेंशंस क्या होती है? जो हमने फंडामेंटल क्वांटिटीज पढ़ी थी, मास, लेंथ और टाइम, और भी थी। तो जो मास, लेंथ और टाइम की जो पावर होती है ए बी सी, इनको हम डायमेंशंस कहते हैं। ए बी सी जो है ये डायमेंशंस हैं, और जो ये पूरा बना ये डायमेंशनल फॉर्मूला है। मतलब the dimensions of a physical quantities are the powers to which the fundamental unit units of mass, length and time has to be raised. जो मास, लेंथ और टाइम की जो यूनिट्स हो, जो पावर्स होती हैं वो हम लोग उसको बोलते हैं डायमेंशंस। तो मतलब जो ये ए, इसका मतलब क्या है कि जो मास की डायमेंशन है वो ए है, लेंथ की डायमेंशन बी है और टाइम में डायमेंशन उसकी सी है। तो और इसको जो है ये पूरा का पूरा डायमेंशनल फॉर्मूला कहलाता है। ये जो पूरा है ये डायमेंशनल फॉर्मूला कहलाता है। और ए बी सी क्या है, ये डायमेंशंस है, इसको बोलते हैं डायमेंशंस। अब हमने बहुत सारी फिजिकल क्वांटिटीज हमें पता है, हमने उनकी अलग-अलग डायमेंशंस को फाइंड करना पड़ता है कि किसकी डायमेंशन क्या है। तो मास का जो डायमेंशनल फॉर्मूला होता है वो एम होता है। इसको ब्रैकेट्स में लिखते हैं, लिख, बहुत सारी बुक्स में लिखा होता है, कहीं पे नहीं लिखा होता है, तो लिख देना ठीक है। तो इसमें इसको क्या करते हैं, बड़े ब्रैकेट्स में अंदर लिखते हैं और ब्लॉक लेटर्स में लिखते हैं। लेंथ की डायमेंशन, लेंथ का जो डायमेंशनल फॉर्मूला है वो एल है और टाइम का जो डायमेंशनल फॉर्मूला है वो टी है, टी। इसके बाद अगर हम एरिया लें, एरिया, एरिया क्या होता है, एक साइड इंटू दूसरी साइड, तो ये दोनों लेंथ हैं। तो इस, इसका डायमेंशन, डायमेंशनल फॉर्मूला एल, इसका भी डायमेंशनल फॉर्मूला एल, तो एरिया का जो डायमेंशनल फॉर्मूला हो गया वो हो गया एल स्क्वायर। ये इसका डायमेंशनल फॉर्मूला हो गया। ऐसे अगर हम वॉल्यूम लें, volume, volume means L B H, ये तीन लेंथ हैं, तो इसका डायमेंशनल फॉर्मूला क्या हो जाएगा, एल क्यूब। ऐसे ही अगर हम इसके बाद वेलोसिटी लें, velocity, velocity equals to displacement upon time. तो डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, लेंथ होती है, तो उसका डायमेंशनल फॉर्मूला एल और टाइम का डायमेंशनल फॉर्मूला टी। तो वेलोसिटी का जो डायमेंशनल फॉर्मूला हो गया, हो गया एल टी माइनस वन। मतलब इसकी डायमेंशन एक लेंथ में है और माइनस वन टाइम में है। ऐसी इसके बाद अगर हम एक्सेलरेशन लें, एक्सेलरेशन मतलब क्या होता है? वेलोसिटी अपॉन टाइम। अब हमें पता है वेलोसिटी का dimensional formula L T minus one होता है और टाइम का डायमेंशनल फॉर्मूला टी होता है। तो ये टी ऊपर जाएगा तो माइनस वन हो जाएगा और टोटल क्या हो जाएगा? L T minus two, L T minus two. ऐसे ही अगर हम फोर्स का डायमेंशनल फॉर्मूला निकालें, F equals to M A होता है। मास का डायमेंशनल फॉर्मूला है एम और एक्सेलरेशन का डायमेंशनल फॉर्मूला क्या होता है? एल टी माइनस टू। तो जो फोर्स का डायमेंशनल फॉर्मूला हो गया वो क्या हो गया? M L T minus two. ये इसका डायमेंशनल फॉर्मूला है। और इसकी डायमेंशंस क्या है? मास में एक है, लेंथ में एक है और टाइम में माइनस दो है। तो ऐसे हम किसी भी फिजिकल क्वांटिटी का डायमेंशनल फॉर्मूला फाइंड कर सकते हैं। जैसे एक फॉर्मूला होता है F equals to G M one M two upon R square. अब हमने ये जो ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है इसका डायमेंशनल फॉर्मूला निकालना है। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे? यहां से जी का फॉर्मूला क्या बनेगा? G equals to F R square upon M one M two. अब एफ क्या है? फोर्स। फोर्स का dimensional formula M L T minus two. तो ये हो गया M L T minus two. ये क्या है? लेंथ। लेंथ का डायमेंशनल फॉर्मूला एल और उसका स्क्वायर कर देना है। नीचे दोनों मास है, मास का डायमेंशनल फॉर्मूला एम। तो क्या हो गया? ये एक एम ऊपर चला गया तो ये हो गया एम माइनस वन एल, दो यहां पे एक ही हो गया एल क्यूब और T minus two. M minus one L cube T minus two. ऐसे हम किसी भी फिजिकल क्वांटिटी का डायमेंशनल फॉर्मूला निकाल सकते हैं। जैसे प्रेशर है, pressure equals to force upon area होता है। अब फोर्स का डायमेंशनल फॉर्मूला क्या है? M L T minus two. और एरिया का डायमेंशनल फॉर्मूला क्या है? एल स्क्वायर। तो ये ऊपर जाएगा, एक कैंसिल कर देगा, तो ये डायमेंशनल फॉर्मूला हो गया M L minus one T minus two. Work का निकालना है, वर्क डन इक्वल्स टू क्या होता है? फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। फोर्स का dimensional formula M L T minus two और डिस्प्लेस का फॉर्मूला एल। तो ये सॉल्व करके क्या आ गया? M L square T minus two. ऐसे हम कुछ भी किसी का भी डायमेंशनल फॉर्मूला फाइंड कर सकते हैं। इसके बाद इसका दूसरा टॉपिक है principle of homogeneity. Principle of homogeneity. Principle of homogeneity क्या कहता है? अगर दो या दो से अधिक जो फिजिकल क्वांटिटीज हैं वो एडिशन या सब्ट्रैक्शन से एक दूसरे से कनेक्ट हैं तो उनका डायमेंशनल फॉर्मूला सेम रहता है। If two or more physical quantities are connected by addition और सब्ट्रैक्शन, एडिशन और subtraction, then their dimensional formula या dimensions will be same. अगर दो फिजिकल क्वांटिटीज एडिशन या सब्ट्रैक्शन से कनेक्ट हैं तो उनकी जो डायमेंशंस होती हैं वो सेम होती हैं। जैसे कुछ फिजिकल क्वांटिटी है A plus B equals to C minus D, ये कुछ फिजिकल क्वांटिटीज हैं। तो इसमें जो ए की डायमेंशन होगी, dimension of A equals to dimensions of B equals to dimensions of C equals to dimensions of D. इन सब की आपस में डायमेंशंस इक्वल होंगी क्योंकि ये एडिशन और सब्ट्रैक्शन से कनेक्ट है। इसमें कुछ क्वेश्चंस होते हैं। एक वंडरवॉल गैस इक्वेशन है, वंडरवॉल गैस इक्वेशन ये होती है P plus A upon V square into V minus B equals to R T. इसमें हम ए और बी की डायमेंशंस फाइंड करनी है। Find the dimensions of A and B. A की डायमेंशंस, ए और बी की डायमेंशन कैसे क्या होगी ये हमने फाइंड करना है। तो हम इसको सॉल्व क्या कैसे करते हैं? अभी अभी हमने एक प्रिंसिपल पढ़ा कि उसमें कहता है कि अगर दो फिजिकल क्वांटिटीज एडिशन और सब्ट्रैक्शन से कनेक्ट हैं तो उनका डायमेंशनल फॉर्मूला सेम होता है। तो हम इसको अगर देखें, इसमें क्या है, जो ये पी है ये प्रेशर है, ये वॉल्यूम है वी, ये गैस कांस्टेंट है और ये टेम्परेचर है। इन दोनों की जरूरत नहीं होगी, हमें इन्हीं का पता होना चाहिए। ये प्रेशर है, ये वॉल्यूम है, ये वॉल्यूम है और ए और बी की डायमेंशन फाइंड करनी है। अब हम अगर इसको देखें तो इसमें ये दो फिजिकल क्वांटिटी सब्ट्रैक्शन से कनेक्ट है, मतलब जो वी का डायमेंशनल फॉर्मूला होगा वही बी के डायमेंशन होंगी, जो वी की डायमेंशन होंगी वही बी की डायमेंशन होंगी। तो dimensions of V equals to dimensions of B. अब वी क्या है? वॉल्यूम। वॉल्यूम का डायमेंशनल फॉर्मूला क्या होता है? एल क्यूब। कहीं पे निकाला था वॉल्यूम का डायमेंशनल फॉर्मूला एल क्यूब। तो L cube equals to dimensions of B. तो बी का डायमेंशनल फॉर्मूला क्या हो जाएगा? एल क्यूब हो जाएगा। अब ऐसे ही इसको सॉल्व करेंगे। इसमें क्या है, ये और ये पूरा, ये वाला पूरा और ये, ये दोनों एडिशन से कनेक्ट है, तो मतलब जो डायमेंशन पी की होंगी वही dimension A upon V square की होगी। तो मतलब dimensions of P equals to dimensions of A upon V square.
तो इधर से dimensions of A equals to dimensions of P into dimension of V square. अब P क्या है? प्रेशर। प्रेशर का dimensional formula M L minus one T minus two, M L minus one T minus two. और V volume, volume का डायमेंशनल फॉर्मूला एल क्यूब और उसका स्क्वायर कर देना है। तो इसको अगर हम सॉल्व कर दें तो एम एल यहाँ पे छह हो जाएगा, एक minus five T minus two, ये ए का डायमेंशनल फॉर्मूला हो गया। तो ऐसे हमने ए और बी दोनों की डायमेंशंस फाइंड कर दी। ऐसे हम किसी भी फिजिकल क्वांटिटी की इस फॉर्मूले से डायमेंशन फाइंड कर सकते हैं। ऐसी एक इक्वेशन ले लेते हैं, x equals to A plus B T plus C T square. ये एक इक्वेशन है। हमने ए, बी और सी की डायमेंशंस फाइंड करनी है, इसका डायमेंशनल फॉर्मूला फाइंड करना है कि क्या होगा। तो यहाँ पे क्या है, ये ए, बी टी और सी टी स्क्वायर ये एडिशन से कनेक्ट है। इसमें क्या है, जो ये एक्स है ये डिस्टेंस है और जो टी है ये टाइम है। तो हमने ए बी सी की डायमेंशंस को फाइंड करना है। अब यहाँ पे क्या होगा, जो एक्स की डायमेंशन होगी वही ए की डायमेंशन होगी, वही बी टी की डायमेंशन होगी और वही सी टी स्क्वायर की भी डायमेंशन होगी, क्योंकि ये एडिशन से कनेक्ट है। ये पूरे की डायमेंशन इस पूरे की डायमेंशन के इक्वल होगी और इसकी भी डायमेंशन के इक्वल होगी और वो इसके भी डायमेंशन के इक्वल होगा। तो dimensions of A equals to dimension of X. X क्या है? डिस्टेंस है, और डिस्टेंस का डायमेंशनल फॉर्मूला लेंथ, लेंथ का डायमेंशनल फॉर्मूला एल। तो dimensions of A equals to dimension of X. तो ए की डायमेंशन क्या आ गई? एल। ए का डायमेंशनल फॉर्मूला एल और डायमेंशन क्या है इसकी? वन है लेंथ में। तो ये ए की डायमेंशन आ गई। ऐसे ही dimensions of B T equals to dimensions of X. तो dimensions of B equals to क्या होगा, एक्स की डायमेंशन एल होगी डायमेंशनल फॉर्मूला, और ये टी नीचे चले जाएगा, इसका डायमेंशन फॉर्मूला टी हो जाएगा। तो इसको सॉल्व कर देंगे तो क्या आ जाएगा, एल टी माइनस वन। ये इसका डायमेंशनल फॉर्मूला हो गया। ऐसे ही सी के लिए भी क्या होगा, dimensions of X equals to dimensions of C T square. तो यहाँ से dimensions of C equals to dimension of X upon dimension of T square. तो इक्वल्स टू एक्स की dimensional formula L, T square का टी स्क्वायर। तो इसको सॉल्व कर देंगे तो क्या आ जाएगा, एल टी माइनस टू। ये सी का डायमेंशन है। तो ये प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी से हम किसी का भी डायमेंशनल फॉर्मूला निकाल सकते हैं। तो एक बार पूरा सा रिवाइज कर लेते हैं इसको कि डायमेंशंस क्या होती है। फंडामेंटल क्वांटिटीज की जो पावर्स होती है उसको डायमेंशंस कहते हैं और इसे डायमेंशनल फॉर्मूला कहते हैं। हम, हमें ये पता होना चाहिए कि मास, लेंथ और टाइम का dimensional formula M L T होता है। इनको ब्लॉक लेटर्स में लिखते हैं और ब्रैकेट के अंदर लिखते हैं। तो ऐसी वेलोसिटी का dimensional formula L T minus one, acceleration का L T minus two, force का M L T minus two. तो ये डायमेंशनल फॉर्मूला हमें याद भी होने चाहिए और निकालने भी आने चाहिए। निकालते कैसे हैं?
उसका फॉर्मूला जो है वहाँ पे जो फ़िज़िकल क्वांटिटीज है, उनकी डायमेंशंस को पुट कर दो और सॉल्व कर दो डायमेंशनल फॉर्मूला निकल आता है। होमोजेनिटी प्रिंसिपल क्या कहता है कि अगर दो या दो से अधिक फ़िज़िकल क्वांटिटीज एडिशन या सब्ट्रैक्शन से कनेक्ट हैं तो उनका जो डायमेंशनल फॉर्मूला होगा वो सेम होगा, उनकी जो डायमेंशंस हैं वो सेम होंगी। तो इस प्रिंसिपल ऑफ़ होमोजेनिटी से हम किसी की भी डायमेंशंस निकाल सकते हैं।